से आकर्ष हमारे साथ जुड़ गए। आकर्ष, एक पीएफआई पर एक बड़ा एक्शन आज हुआ है। ये इस नेटवर्क की बात की जाए तो कब से ये संचालित हो रहा था, पूरा अपडेट अभी तक का बताइए।
ऋतु, यदि मैं बताऊं कि लंबे समय से पीएफआई पर केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार अंकुश लगाने की कोशिश कर रही है, वैसे लगातार इनके बारे में इनपुट मिलते रहे हैं कि टेरर फंडिंग करते हैं। यदि मैं पूर्व की घटनाओं की बात करूं, इंदौर में चूड़ी वाला वाला मामला हमने देखा, जब उसमें फंडिंग की बात हुई और उसके कनेक्शन की बात हुई तो तब भी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की बात सामने निकल के आई थी।
हम्म।
मध्य प्रदेश सरकार कई बार कह चुकी है कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को बैन करने की कोई कोशिश जो है की जा रही है और कोई भी से जुड़े लोग हैं यदि किसी गतिविधियों में शामिल पाए जाते हैं तो उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। लेकिन अब केंद्र की जो एजेंसी है एनआईए, उसने और ईडी ने ये कार्रवाई की है क्योंकि टेरर टेरर फंडिंग से जुड़ा हुआ पूरा मामला था और 108 लोगों को 11 प्रदेशों से, अलग अलग प्रदेशों से, स्टेट से गिरफ्तार किया गया है।
हम्म।
सबसे महत्वपूर्ण बात मध्य प्रदेश की करूं मैं तो इसमें जो प्रमुख है अब्दुल करीम, जो बताया जा रहा है पीएफआई का, उसको इंदौर से उसकी गिरफ्तारी हुई है। उज्जैन और इंदौर में ये कार्रवाई संयुक्त की गई है। अलग जिलों, अन्य जिलों में भी ये कार्रवाई की गई थी, लेकिन वहां से किसी की गिरफ्तारी नहीं की गई है और यही कारण है कि एनआईए ने उसके बारे में किसी तरीके से आधिकारिक सूचना भी नहीं दी है। लेकिन इंदौर और उज्जैन से गिरफ्तारी की गई, अब्दुल करीम को गिरफ्तार किया गया और साहित्य और साथ में टेरर फंडिंग से का हिसाब किताब भी इनसे बरामद हुआ है। मतलब हम कह सकते हैं देश विरोधी गतिविधियों में ये जो फ्रंट है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, ये लगातार शामिल है और यही कारण है कि केंद्र की एजेंसियां लगातार नजर बनाई हुई थी और यही कारण है कि सिर्फ एक स्टेट में नहीं, ग्यारह स्टेटों में इस तरीके से छापामार कार्रवाई की गई है और एक सौ आठ लोगों की गिरफ्तारी की गई है। मतलब आप समझ सकते हैं कि ये कितने लंबे समय से कार्य कर रहे हैं और कहां कहां तक इनकी पहुंच है। अब इन एक सौ आठ लोगों की गिरफ्तारी हुई है, इनसे पूछताछ की जाएगी और उसके बाद हम कह सकते हैं कि इन्होंने कहां कहां फंडिंग की है और किन गतिविधियों में ये शामिल हैं। इन तमाम चीजों पर एनआईए पूछताछ करेगी, ईडी पूछताछ करेगी।
जी।
उसके बाद हम कह सकते हैं कि केंद्र सरकार एक बड़ा एक्शन ले सकती है पीएफआई को बैन करने को लेकर। हम देख सकते हैं आने वाले समय में पीएफआई को पूरे देश में बैन किया जा सकता है। ऋतु।
और ये जरूरी भी है, जैसा कि आप बता रहे हैं कि टेरर फंडिंग को लेकर जो साहित्य बरामद हुए तो कहीं ना कहीं संकेत करते हैं कि फंडिंग तो की जा रही थी। नजरें बनाए रखिएगा आकर्ष, आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका।